अध्याय सोल आकणा प्रबंधन व विशलेशन डाटा हैंडलिंग एंड अनलिसस अपने जीवन में हम जाने अन जाने आकणों का उप्योग करते हैं इसमें हम अपने पुराने अन्बहों के आधार पर जानकारे के विवस्थित कर उससे निशकर्ष निकालते हैं जैसे जुलाई के महीने में आकाश में बादल हो और हवा पूर से आ रही हो तो हम यह कहते हैं कि आज बारिश होगी इसी तरह जो लोग यात्रा करते हैं वे जानते हैं कि कुछ गाड़ियां अकसर समय पर आती हैं और कुछ अकसर देर से आती हैं हम दाल, चावल, गेहूं, आदी खरीदते समय कुछ हिस्सा जाच कर यह तै कर लेते हैं कि इसे खरीदना उप्युक्त है या नहीं हम क्रिकेट के खेल में देख सकते हैं कि किस दर से रन बने हैं और किस दर से आगे बनाने हैं आदी हर रज अगबार में अधिक्तम तापमान, निवंतम तापमान, औसत आदुता, सूरियोदय, सूरियास्त, आदी का समय देखते हैं इन सभी आकड़ों को देखना, समझना वा उससे निशकर्ष निकाल पाना हमें बहतर विशलेशन करने में मदद करता है हर व्यक्ती, परिवार, पंचायत, प्रदेश की सरकार, भारत की सरकार वा इसी तरह हर धाचा, फैसला लेने वा योजना बनाने के लिए आकड़ों का उप्योग करता है जितने बहतर ढंग से हम आकड़े ले सकेंगे, उने नियोजित कर सकेंगे और इनका विशलेशन कर सकेंगे, उतने ही अच्छे हमारे निर्णे होंगे, वा उनका क्रियानवन भी उतना ही बहतर होगा आकड़ों का संग्रहन एवं प्रस्तोती करण, डाटा कलेक्शन एंड रिप्रेजेंटेशन मान लीजे, आपकी कक्षा में तीस विद्यार्थी हैं और आपको निमना आकड़े एकत्रित करने को दिये जाएं, तो आप कैसे करेंगे? पहला, आपकी कक्षा के प्रतेग विद्यार्थी के रक्त समू की जानकारी, और दूसरा, कक्षा में उन विद्यार्थियों की संख्या, जो पैदल या अनिसाद्मों से विद्याले आते हैं एक कक्षा के विद्यार्थियों ने दो समू में यह कारे शुरू किया प्रत्येक समू ने विद्यार्थियों के पास जाकर उनके रक्त समू वसाधन के बारे में पूछा समू एक और समू दो ने ये सानी बनाई अब इन दो सानी में बारम बारता को किस तरह से लिख सकते हैं आईए समझें संख्या एक को एक खड़ी लाइन से व्यक्त करते हैं संख्या दो को दो खड़ी लाइन से व्यक्त करते हैं और संख्या तीन को तीन खड़ी लाइन से व्यक्त करते हैं संख्या चार को चार खड़ी लाइन से व्यक्त करते हैं बारम बागता सार्णी समू एक ने एक अत्रित किये गये आंकडों को विवस्थित करने वठीक तरह से समझने के लिए सार्णी तीन की तरह लिखा इस सार्णी में गळना चिन्नी के साथ साथ संख्यात्मक मान भी दर्शाय गया है जैसे बी पॉजिटिव के सामने लिखी संख्या 9 बताती है कि इस कक्षा में 9 ऐसे लोग हैं जिनका रक्त समू बी पॉजिटिव है ऐसे ही अन्य संख्याएं भी ये संख्याएं अपने सामने लिखे रक्त समू की बारंबारता बताती है इस प्रकार बनी सांडी बारम बारता सांडी कहलाती है समू ने फिर इस सांडी को दंडा लेक के रूप में भी दर्शाया